Lava blaze 5G smartphone का रिव्यू आप लोगों ने मेरे चैनल में देखा होगा, जहां पे मैंने उस फ़ोन की काफ़ी ज़्यादा तारीफ़ करी थी और बहुत लोगों ने उस फ़ोन को ख़रीदा और बहुत लोग बहुत ज़्यादा खुश हैं। तो गाइस वो जो फ़ोन था चार जी बी रैम और यहाँ पे वन ट्वेंटी एट जी बी का इंटरनल मेमोरी देखने को मिलता था, जहाँ पे तीन जी बी का हम लोगों को वर्चुअल रैम भी देखने को मिलता था। तो अब गाइस ये जो फ़ोन है सिक्स जी बी रैम वेरिएंट के साथ भी लॉन्च हो गया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। 15 फेब से अमेज़न में खरीद सकते हो और फर्स्ट डे इसका जो प्राइस है वो मात्र ग्यारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये रहने वाला है। तो अगर गाइस ये फ़ोन आप खरीदना चाहते हो, अगर आपको साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये में एक 5G फ़ोन चाहिए जहाँ पे सिक्स जी बी रैम और तीन जी बी वर्चुअल रैम, वहीं पे वन ट्वेंटी एट जी बी का आपको जो है इंटरनल मेमोरी देखने को मिलेगा। यहाँ पे गाइस ये डील मुझे काफी ज्यादा बेहतरीन लग रहा है। यहाँ पे गाइस आपको बैक में 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा स्लॉट देखने को मिलता है, बाकी जो दो कैमरा है वो दो दो मेगापिक्सल के यूजलेस आप उसको बोल सकते हो। और वहीं पे गाइस फ्रंट पे आपको जो है वाटर ड्रॉप नॉच के साथ 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। फोन का जो डिस्प्ले 6.5 इंच का है, जहां पे गाइस आपको फुल एच डी नहीं देखने को मिल रहा है, 720p डिस्प्ले है, मतलब एच डी डिस्प्ले है, बट यहाँ पे वाइड वन एल वन का सपोर्ट मिलता है, तो आप जो है अच्छे कंटेंट देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और सिक्स जी बी रैम है और साथ में जो प्रोसेसर है वो है डायनेमिक 700 जो कि मीडियाटेक की तरफ से आता है। और ये 5G फ़ोन है जहां पे इसके अच्छे खासे बैंड्स इसमें देखने को मिलेंगे। तो डेफिनेटली गाइस इसमें जो 5G है वो बहुत ज़्यादा स्पीड चलता है। मैंने खुद इसका टेस्टिंग देखा है। यहाँ पे मेरी सिटी में 5G नहीं है तो मैं टेस्ट नहीं कर पाया, लेकिन डेफिनेटली गाइस मुझ पे ट्रस्ट करो, 5G जो है अच्छी खासी स्पीड में चल जाता है। गाइस आपका बजट 12,000 या फिर साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये का है और आप एक अच्छा फ़ोन ढूंढ रहे हो, तो यहाँ पे गाइस इससे अच्छा फ़ोन और कुछ भी नहीं हो सकता है। और फ्री सर्विस एट होम इसमें देखने को मिलता है, कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं, टेक्नीशियन आपके घर आके फ़ोन को ठीक करेगा। वहीं पे ग्लास बैक डिज़ाइन के साथ ये फ़ोन आता है। आपको इस प्राइस में कहीं पे भी ग्लास बैक विथ 5G और इतने सारे स्पेसिफिकेशन देखने को नहीं मिलेंगे। यहाँ पे गाइस इसमें थोड़ा सा जो है लो पॉइंट भी है, मतलब इसकी कमियां भी है। जहाँ पे कमियां में मैं इसका जो नंबर वन का बेकार चीज मुझे लगता है वो है इसका चार्जर। यहाँ पे गाइस जो चार्जर है हमको थोड़ा कम पावर का देखने को मिल रहा है, दो पोर्ट मिला है ठीक है, बट थोड़ा सा ओल्ड फैशन लगता है। और चार्जर में थोड़ा सा लावा ने कॉस्ट कटिंग करी है, अगर अच्छा चार्जर दे देता तो बहुत ज़्यादा बेहतरीन रहता, लेकिन ऐसा नहीं है कि काम नहीं चलता। टाइप सी पोर्ट है, अच्छा चार्जर भी है, लेकिन चार्जिंग में थोड़ा सा टाइम लगता है, मतलब अराउंड ढाई घंटे तीन घंटे लग जाते हैं जीरो टू हंड्रेड परसेंट चार्ज होने में, तो ये थोड़ा सा प्रॉब्लम करता है। लेकिन बैटरी बैकअप बहुत अच्छा है क्योंकि पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है और यहाँ पे छः जी बी रैम आने वाला है, तो आपको बहुत अच्छा ऑप्टिमाइजेशन देखने को मिलेगा। आप और अच्छे से यूज़ कर पाओगे बैकग्राउंड में, और बहुत सारे एप्लीकेशन को आप अच्छे से रन कर पाओगे, रीलोड जो है प्रॉब्लम वो ज़्यादा फेस नहीं होगा। ये गाइस इस प्राइस रेंज में इससे अच्छा इंडियन ब्रांड वाला smartphone और कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा।
और मतलब दिल से है, थोड़ा सा indian ब्रांड है तो सपोर्ट करना चाहिए। और डेफिनेटली ऐसा भी नहीं है कि सपोर्ट के नाम पे कोई बेकार सा फ़ोन लॉन्च कर दिया लावा ने, बहुत अच्छा फ़ोन है और कंपटीशन में मुझे नहीं लगता कि कोई और इसके सामने टिक पाएगा इस प्राइस रेंज में और इतने सारे specification with 5G glass back design के साथ ये फ़ोन है। तो डेफिनेटली गाइस आपको इस फ़ोन के तरफ जाना चाहिए। अगर आपने रिव्यू नहीं देखा तो वो रिव्यू वीडियो देख सकते हो आप। सिक्स जी बी रैम के साथ आएगा, मतलब और ज़्यादा अच्छा एक्सपीरियंस आप इसके साथ कर पाओगे। वैसे फोर जी बी भी यहाँ पे इसका बुरा नहीं है, लेकिन फिर भी पाँच सौ रुपये अगर आप ऐड करोगे तो आपको सिक्स जी बी वेरिएंट मिलता है। अगर आप कोई भी अदर ब्रांड का smartphone खरीदोगे जहां पे आप चार जी बी से सिक्स जी बी में शिफ्ट करोगे, वहां पे आपको अप्रोक्स ढाई से तीन हज़ार या फिर चार हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देना पड़ता है। तो यहाँ पे गाइस ये चीज़ आपको बहुत ज़्यादा पसंद में आएगी, मात्र पाँच सौ रुपये बढ़ाना है और यहाँ पे सिक्स जी बी वेरिएंट आप ले सकते हो। इस आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद में आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना and thanks for watching guys.